अभी समय चल रहा है फसलों की बुवाई का, तो ऐसे में हमारे किसान भाई बहनों को ऐसा कौन सा विशेष कार्य करना चाहिए ताकि उनको उत्पादकता ज़्यादा मिल सके और मुनाफा भी ज़्यादा प्राप्त हो सके?
देखिए किसान भाइयों, अच्छी पैदावार लेने के लिए, अच्छी उपज लेने के लिए आप हर साल बढ़िया बीज तो काम में लेते ही हैं, साथ में उर्वरकों का उपयोग भी करते हैं। डीएपी है, यूरिया है, सुपर फास्फेट है, इनका उपयोग आप करते ही हैं। परंतु अब थोड़ी सी और समझदारी की आवश्यकता है, और वो मैं बात इसलिए कह रहा हूँ कि राज्य में दो करोड़ से अधिक किसानों को मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिए हैं। तो ज़मीन को जितनी आवश्यकता है, जिस फसल के लिए जिस पोषक तत्व की आवश्यकता है, उतनी मात्रा में हम देंगे तो इसके दो फायदे होंगे। एक तो उपज अच्छी होगी और दूसरी बात आपका पैसा बेकार नहीं जाएगा। एक और थोड़ी सी समझदारी रखने की आवश्यकता यह है कि डीएपी, यूरिया इनके उपयोग के साथ साथ अब हमें थोड़ा सा और भी ध्यान देने की आवश्यकता है। जैसे बहुत सारी फसलों में गंधक की कमी है, सल्फर की, और बहुत सारी फसलों में कैल्शियम की कमी हो जाती है, क्योंकि हर साल दर साल हम एक ही फसल उस ज़मीन पर लेते आ रहे हैं। जैसे सोयाबीन वाले क्षेत्र में लगातार हम सोयाबीन की खेती कर रहे हैं, मूंगफली वाले क्षेत्र में लगातार मूंगफली की खेती कर रहे हैं। तो इस कारण से क्या होता है कि इन क्षेत्रों में सल्फर की कमी हो जाती, गंधक की, और इसके कारण से चाहे आपने कितना ही डीएपी यूरिया ठीक प्रकार से डाला हो, उसका भी पूरा परिणाम नहीं मिलता है।
जी।
इसलिए अब इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। तो इसमें दो विकल्प हैं। एक तो यह है कि आप जो तिलहनी और दलहनी फसलें हैं उनमें डीएपी यूरिया के बजाय यूरिया और सुपर फास्फेट इनका उपयोग करना चाहिए, क्योंकि सुपर फास्फेट में भी और सल्फर की यानी गंधक की मात्रा होती है। लेकिन इसका एक दूसरा सस्ता उपाय और है, और वो है जिप्सम। तो जिप्सम के उपयोग द्वारा हम गंधक और कैल्शियम दोनों की पूर्ति कर सकते हैं।